बोनेट घुसाया, हाँ है, चलो खींचो। देखा वो बस आई ना साइड से, लेकिन मुझे मिरर में नहीं दिखाई दी। तो अब अगर मैं ज़्यादा काट देता तो एक्सीडेंट पक्का था। मत करो ये। बाकी देखो एक डिस्क्लेमर, जो मेरी वीडियोस रेगुलरली देखते हैं उनको मैं दे रहा हूँ, नए वाले भी प्लीज़ पे अटेंशन। ये जो मैं टिप्स बताता हूँ ये मैं अपने अकॉर्डिंग बताता हूँ, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ये मैं अपनाता हूँ, मेरे लिए काम करती हैं मैं आपको बता देता हूँ, आपके लिए काम करती हैं तो आप भी इन्हें अपनाइए। मैं कुछ ये नहीं कहता कि भाई ये आपको यही करना है यही करना है ये सबसे बेस्ट है, नहीं, मेरे लिए वर्क करती हैं, आपके लिए करती हैं तो आप कर लीजिए, अदरवाइज मत कीजिए। देखिए आज की वीडियो में है how to overtake with full confidence. Confidence कैसे आता है कि मैं ओवरटेक कर दूंगा, यहाँ से मुझसे ओवरटेक हो जाएगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी, मेरी गाड़ी नहीं लगेगी किसी में। तीन चीज़ें मेन होती हैं, you need basic three things to overtake. First, आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। सेकंड, आपके पास स्किल्स होना चाहिए। थर्ड आता है कॉन्फिडेंस। अब एक्सपीरियंस आता है जब आप ओवर the time गाड़ी चलाते जाते हो, दो साल, पाँच साल, सात साल हो गया। एक्सपीरियंस से होती है स्किल्स पॉलिश, यानी कि जो चीज़ें आप करते आ रहे हो आपको उसमें हाथ की सफाई होती चली जाती है। यानी हाथ साफ आपका मतलब, कहने का हाथ सफाई का मतलब है आपकी उस चीज़ में माहिर हो गए हो, मास्टरी हो गई है, you are a seasoned driver now, माहिर ड्राइवर, ठीक है। वो होता है स्किल्स पॉलिश होना जस्ट because of experience. अब एक्सपीरियंस और स्किल्स पॉलिश लीड करते हैं, गवर्न करते हैं कॉन्फिडेंस को। जो चीज़ आप इतने टाइम से कर रहे हो, शिद्दत से कर रहे हो, नो डाउट उस चीज़ को लेके आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि इस मामले में मुझसे कोई टक्कर नहीं ले सकता, या यू आप श्योर हो, मतलब कंपटीशन की बात नहीं है, but you sure about that कि हाँ ये मैं कर सकता हूँ। थोड़ा ट्रैफिक में हूँ, I will let you know everything what are the prerequisites of overtaking the vehicle, the frontier vehicle with full of confidence. You will be confident enough to decide that enough space है and my car will move easily. यहाँ से मेरी गाड़ी आराम से निकल जाएगी। तो क्या क्या चीज़ें होती हैं वो मैं बताता हूँ। तीन चीज़ें बता दी, उनका ध्यान रखना, बाकी बच गई वो मैं बता देता हूँ। बहुत छोटी छोटी ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ध्यान से सुनना। Now let me move towards national highway. देखिए सबसे पहले you have to be familiar with the vehicle. जो गाड़ी आप चला रहे हो, जो गाड़ी आप ऑन करते हो, खासकर नए ड्राइवर्स की बात कर रहा हूँ। पुराने ड्राइवर जो होते हैं जिस गाड़ी में बैठते हैं दस मिनट में उसका अंदाज़ा लगा लेते हैं, नए ड्राइवर को आदत नहीं पड़ती है। तो जो भी कार आप ड्राइव करते हो, नए ड्राइवर से ये रिक्वेस्ट रहेगी कि वो बार बार गाड़ियाँ स्विच ना करें। कभी ये चला रहे हो कभी वो चला रहे हो, तो ना ये गाड़ी सीख पाते ना वो सीख पाते, ना इस पर कमांड हो पाती ना उस पर। एक ही गाड़ी पे पहले हाथ साफ करो फिर दूसरी गाड़ी पे जाना। You have to be familiar with your vehicle. इससे क्या मतलब है, you have to know the length breadth of your vehicle. मेरी गाड़ी कितनी चौड़ी है, कितनी जगह में निकलती है, इसका बॉनेट कितना लंबा है, सारी चीज़ें आपको पता होती हैं, ठीक है।
अब overtake करने का मतलब सिर्फ रेस देना नहीं होता है, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। क्या क्या होती हैं वो मैं बताता हूँ। एक तो गाड़ी की लंबाई चौड़ाई का अंदाज़ा, ठीक है, हमेशा राइट से overtake करोगे, लेफ्ट मैं मानता हूँ कई बार करना पड़ता है, लेकिन if possible do it from the right side only, that's safe, ठीक है। मार्किंग है तो आसानी हो जाती है, आपको पता है इस लेन में तो गाड़ी निकल ही जाएगी आराम से। Don't be in hurry. और overtake करने से पहले ड्राइविंग बिहेवियर्स जो होते हैं, आगे गाड़ी चल रही है उसका पता करना पड़ता है। जैसे अगर एक ही लेन में ज़्यादा चल रहा है तो ठीक है उससे overtake करना, ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा चला रहा है तो उसको overtake करना थोड़ा सा मुश्किल है। मुश्किल इन the sense थोड़ा सा सेफ रहना पड़ेगा, क्योंकि उसका कोई भरोसा नहीं कब क्या कर दे। जब भी overtake करते हो ट्रिकी सिचुएशन में, रेस पेडल के साथ साथ ब्रेक पे भी पैर जाता रहता है बीच बीच में, कि overtake कर रहा हूँ, इस व्हीकल वाले ने गड़बड़ी करी तो ब्रेक तुरंत दबेंगे। एक तो हमेशा जब भी overtake करोगे, लेन चेंज करोगे, इंडिकेटर दोगे, ठीक है, वो जा रहा है उसे जाने दो, क्रेटा ही क्रेटा। एक तो एक थोड़ा डिस्टेंस से overtake किया करो, नज़दीक घुस के नहीं। एक्सेप्शंस ऑलवेज एग्जिस्ट, कई बार नहीं पॉसिबल होता है, बट जितना हो सके साइड से overtake किया करो, थोड़ा सा मतलब पीछे गैप ही। वो ओमनी है, इको है, ये और मेरा गैप ठीक है, मैं मतलब अगर बताऊं इतना है। अब मान लो मुझे overtake करना है तो इतना ये सही है। अगर वो अचानक ब्रेक लगाता है और मैं दूर हूँ तो मेरे लिए आसान हो जाता है गाड़ी कंट्रोल करना। बिल्कुल नज़दीक रहूँगा, उसने ब्रेक दबा दी है, मैं overtake कर रहा हूँ, एक्सीडेंट हो सकता है। इतना गैप भी गाड़ियों के बीच में होना ज़रूरी है। मैं यहाँ पे कोई रैश फास्ट ड्राइविंग करके नहीं दिखाऊंगा, मैं सिर्फ कॉन्फिडेंस दिखा रहा हूँ कि अगर overtake कर रहे हो तो क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए राइट में। खासकर आपको डर अगर लगता होगा तो बड़े व्हीकल को overtake करने में, जैसे ट्रक्स हो गए, देखो वो सेफ भी होते हैं, वो अचानक लेन चेंज नहीं करते हमारी गाड़ी बाइक वालों की तरह अचानक लेन चेंज नहीं करते हैं, जिसमें चल रहे हैं उसमें चल रहे होते हैं। Still exceptions exist. ये लेन स्लो है, मुझे वापस उसमें जाना पड़ेगा। जब भी अगर खींच के overtake करना हो, क्रूजिंग गियर में overtake मत करना। क्रूजिंग गियर का मतलब है टॉप गियर में। तो अगर आराम से overtake कर रहे हो, खुला रोड है, पेशेंस है, तो फिफ्थ में है, एट्टी पे है, चलो। लेकिन अगर मान लो झटके से करना तो एक गियर डाउन, अचानक जो है थ्रोटल रिस्पॉन्स अगर आपको चाहिए तो एक गियर डाउन।
कभी भी overtaking के टाइम पे गियर चेंज करने का रिस्क मत लेना अगर एक नए ड्राइवर हो, क्योंकि अगर गियर चेंज करोगे गाड़ी थोड़ा सा स्पीड अपनी कम कर लेती है, मोमेंटम थोड़ा सा कम हो जाता है, और इन the mean time हो सकता है कि भाई आपको स्टीयरिंग भी इधर उधर घूम जाए जब आप गियर चेंज करते हुए एक हाथ से अगर कंट्रोल करने की आदत नहीं है तो ये केस भी हो सकता है वहाँ पे। overtaking बहुत ज़रूरी है तरीके से करना, and overtaking is not just about manoeuvring the vehicle. ये नहीं है कि ओवरटेक करते ही तुरंत उस लेन में चले गए, ऐसा नहीं है, गैप बनाना होता है। वो व्हीकल पूरा दिख रहा है मिरर में, आप इंडिकेटर देके अपनी लेन में आ जाओ वापस। ये एक सही है, ये आया नहीं इस तरफ, ठीक है। अगर आता है तो ये, हाँ, इतना गैप एटलीस्ट होना चाहिए स्पीड के अकॉर्डिंग। नज़र एकदम शार्प रखनी पड़ती है, जितने डिस डिस्ट्रैक्शंस हैं सारे बंद कर दो, नज़र एकदम शार्प। गाड़ी का बॉनेट अगर दिख रहा है तो ठीक है, नहीं है तो उस व्हीकल को ऑब्जर्व करते रहना बार बार, इधर उधर तो नहीं आ रहा है। आपको एकदम शार्प रख के कॉन्फिडेंस के साथ, हाथ एकदम टाइट यहाँ पे, और फिर आपको ओवरटेक करना होता है। कई बार होता है ना कि हम नैरो जगह से में खींच के निकाल देते हैं, कैसे निकलती है वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्फिडेंस के बेसिस पे निकलती है, ऐसे नहीं निकालती वो। तुक्के से निकल गई तो अलग बात है, बट अगर कोई बार बार निकाल रहा है तो उसमें कॉन्फिडेंस है। नज़र शार्प, मैंने बलेनो वाले को ऑब्जर्व किया, ठीक चल रहा है, इधर नहीं आएगा। हॉर्न दे के एक बार, हॉर्न ज़रूर देना है, हाँ यस हॉर्न ज़रूर देना है, ज़्यादा खींच के भी नहीं मेरी तरह, थोड़ा बहुत गैप से ओवरटेक किया, इंडिकेटर देके वापस लेना, ये इधर आ सकता है तो इससे थोड़ा गैप पे है, इन दोनों के बीच में है थोड़ा गैप, तो इंडिकेटर देके मैं गाड़ी के बॉनेट को देखता रहता हूँ, उस गाड़ी के बम्पर को, उससे उसकी स्पीड का मैं अंदाज़ा लगाता हूँ कि मेरी स्पीड उससे तेज़ है कि नहीं। एक तो थोड़ा स्पीड में ओवरटेक किया करो, ये नहीं है होले होले उसके बराबर में ही चल रहे हैं, करे जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप टाइम लगाते हैं और पीछे और भी व्हीकल हैं, तो झटके से ओवरटेक होना चाहिए लेकिन कंट्रोल में। इसमें ब्रेक दबाए तो स्लो डाउन रखो। पीछे भी सब देखते रहना पड़ता है कि कौन ओवरटेक कर रहा है, क्या चल रहा है। नहीं उठ, एक तो देखो गाड़ी थोड़ी दब रही है ना, क्योंकि मैंने फिफ्थ गियर में चालीस की स्पीड पे लिया, तो एक गियर एक गियर डाउन करके then overtake. ये जगह छोड़ेगा तो अपना आए, अंदाज़ा लिया, निकलेगी, देखा खींच दी, देखा वो बस आई ना साइड से, लेकिन मुझे मिरर में नहीं दिखाई दी। तो अब अगर मैं ज़्यादा काट देता तो एक्सीडेंट पक्का था। इसीलिए एक बार में ज़्यादा लेन चेंज मत किया करो ओवरटेक करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा एक लेन काफ़ी होती है। वापस लेन में आए, ये तो काफ़ी जगह है, यहाँ तो सोचने की ज़रूरत है ही नहीं। तो ये नहीं है कि एक ही बार में दो तीन लेन चेंज कर दी। मैंने अपनी जान पहचान में ऐसे एक्सीडेंट होते हुए देखे हैं कि एक ही बार में दो तीन लेन चेंज कर दी, दिक्कत हो गई थी, एक्सीडेंट हो गया था। तो ऐसे मत किया करो, चाहे लेफ्ट से करो चाहे राइट से, क्योंकि राइट से भी ओवरटेक अगर कर रहे हो तो ऐसा नहीं है, मान लो इस एम्बुलेंस के पीछे हूँ, मान लो मेरे बिल्कुल नज़दीक है कोई भी गाड़ी है और झटके से राइट काट के आगे निकाल ली, कुछ दिखाई नहीं फिर भी कर दी, नहीं, क्योंकि राइट से भी हैं कुछ लोग जो आ जाते हैं सामने से, गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, it's not safe at all.
आपको अपनी अगर सेफ्टी चाहिए तो सारे जो है प्रिकॉशंस आपको लेने पड़ेंगे। ऐसा लगता है ना नहीं इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, वहाँ भी हो सकती है, ट्रस्ट मी। लेफ्ट से ओवरटेक का तो मैं कुछ कह नहीं सकता, वहाँ से भी रॉन्ग साइड में आते हैं लोग, खड़े रहते हैं, यू टर्न ले रहे होते हैं, राइट में यू टर्न ले रहे होते हैं। तो मिडल लेन वैसे सबसे सही मानी जाती है अगर क्रूजिंग करनी है। राइट में ले आए, थोड़ा गैप पे रखो। टाइट स्पेस में overtaking मुझे मिल नहीं पा रही है थोड़ी बहुत भी। अंदाज़ा देखो वही होता है। गाड़ी का बॉनेट, मैं क्या करता हूँ, मैं गाड़ी का बॉनेट उस गाड़ी के नज़दीक लेकर जाता हूँ। अगर मैं ऐसे, फिर मेरी नज़रें एक बार इधर जाती हैं एक बार इधर, मुझे लगता है हाँ बॉनेट निकल रहा है और मिरर निकलने की भी जगह है, क्योंकि ऑब्वियसली आपकी गाड़ी के बॉडी से मिरर बाहर है। तो देखो मैं बराबर में लेके आऊँगा, बॉनेट आ रहा है, नहीं नहीं निकलेगी, क्योंकि मुझे दिख गया नहीं मेरा बॉनेट उस गाड़ी की बॉडी से मुझे बाहर दिख रहा है, तो मेरा नहीं जाएगी गाड़ी यहाँ से, तो मैंने स्लो डाउन कर ली। ये अंदाज़ा लेना होता है। गाड़ी का अगला हिस्सा थोड़ा बहुत निकला, मैं बराबर में लगा लेता हूँ। अगर बहुत टाइट स्पेस होता है मैं उस गाड़ी के बगल में लगा लेता हूँ, फिर मैं बॉनेट ऑब्जर्व करता हूँ, मेरा ठीक है गैप है, मुझे कितनी परछाई दिख रही है अपनी गाड़ी की उस गाड़ी के पेंट पे। इतनी सारी चीज़ें बहुत जल्दी देखनी पड़ती हैं। अगर ज़्यादा परछाई नहीं दिख रही है तो मतलब गैप है बीच में, तो निकाल सकते हो। जैसे अगर इसे कोशिश करूँगा मैं ओवरटेक नहीं करूँगा, देखते हैं। चलो टाइट है ना, बॉनेट घुसाया, हाँ है, चलो खींचो। ये होता है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं यार, ठीक है। टर्न के ऊपर ओवरटेक थोड़े कम करो, मेरे साथ हो चुका है। तो टर्न के ऊपर क्या होता है, ब्लाइंड स्पॉट्स आ जाती हैं, तो रास्ता सीधा हो तो ही करो। अगर गैप कम है, कंजस्टेड है तो मत करो। ये सुनने में दिक्कत होगी लग रहा है भाई को। अब यहाँ थोड़ा कंजेशन है, let's see if you can overtake any other vehicle. Indicator दे रहा है उसे आने दो। ये कुछ तरीके होते हैं ओवरटेक करने के। अगर कोई इंडिकेटर दिख गया और गाड़ी आ रही है, धीरे धीरे साइड दबा रही है, तो अपनी पीछे रखो। देखा मैंने अपना बॉनेट उस गाड़ी के बॉनेट के लेवल में देखा कि कितना गैप है। अगर कम होता तो मैं वहीं पे ब्रेक लगा के थोड़ी स्लो डाउन कर लेता, जा नहीं है तो मैंने खींच दी। अगर आपकी स्पीड सिक्सटी टू सेवेंटी है, फिफ्थ गियर में हो या टॉप गियर में हो, फिर अगर झटके से अगर ओवरटेक करना है तो एक गियर डाउन पड़ेगा ही पड़ेगा, उसमें आप झटके से नहीं जा सकते। अगर आपकी गाड़ी है नाइन्टी और हंड्रेड की स्पीड पे, तो आप फिफ्थ गियर या टॉप गियर में गाड़ी अपनी ओवरटेक उसी गियर में कर सकते हो, क्योंकि गाड़ी ऑलरेडी बहुत आर पी एम के ऊपर होती है, वो खींच सकती है, पावर पुल कर लेगी। लेकिन साठ सत्तर की स्पीड पे झटके से दबाना कोई मतलब नहीं बनता, उसके लिए एक गियर डाउन करो, खींचो। हॉर्न इतना ही ठीक है, एक थोड़ा दूर से बजा दिया करो, एक थोड़ा नज़दीक आके बजा दिया करो गाड़ी के। जैसे उस बंदे ने देख लिया मिरर में मेरी गाड़ी आ रही है, तो अब it's safe, I can overtake. काफ़ी सारे तरीके होते हैं।
अगर ऐसे चलाते हो कि एक ओवरटेक नहीं, ओवरटेक ही ओवरटेक करते रहते हो, तो टॉप गियर से गियर डाउन रखना। गाड़ी ओवरटेक के लिए हमेशा तैयार रहती है, बार बार गियर अप डाउन भी नहीं करने पड़ेंगे। जैसे अभी फोर्थ गियर में है तो इससे आप कभी भी ओवरटेक करवा लो, एक बार साठ की स्पीड पहुंचने के बाद हमेशा तैयार रहेगी ओवरटेक के लिए। ट्रैफिक में भी अगर ऐसा है स्लो डाउन करनी पड़ रही है, बार बार चलानी पड़ रही है, तो एक गियर आपको ऐसा लग रहा है यहाँ पे तीस में आराम से चल सकती है, तो सेकंड में रख लो। स्लो करोगे स्लो हो जाएगी, उसी गियर में उठाना उसी गियर में उठ जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। overtaking के ऊपर जो थोड़ा बहुत मुझे पता था वो मैंने बता दिया है। I hope थोड़ा बहुत आपको पता लगा होगा, आइडिया लगा होगा। And till next video, thank you so much. If you like the video, like the video, share कर देना किसको ज़रूरत हो overtaking के लिए। And till next video, thank you so much.